एक्ट का ये वॉयलेशन कह रहे हैं owaisi साहब। या आपको क्या लगता है, क्या ये वॉयलेशन है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का अगर सर्वे होता है shahi idgah का? Danish Qureshi.
देखिए अमन भाई, मैं तो ये कहूँगा कि कल मैं ये पिटिशन फाइल कर दूँ कि भाई news18 जो है ये हमारे यहाँ पुरखों का मजार हुआ करता था, यहाँ आप सर्वे करवा दीजिए। तो दिक्कत क्या है कि हमारे यहाँ जिस तरीके से बाबरी मस्जिद के बाद के हालात बनाए गए, बाबरी मस्जिद का फैसला बताइए तो आप किन एविडेंस पे दिया गया, बताइए, कोई बताएगा मुझे? एविडेंस के बियॉन्ड फैक्ट फेथ को रखा गया। क्या कहा गया कि भाई यूके एक बहुत बड़े वर्ग की आस्था, क्या वहाँ मंदिर था? नहीं था, नीचे मूर्तियाँ प्रकट हुई तो नहीं रखी गई, जिस तरह तोड़ा गया वो गैर कानूनी था। इतना सब कुछ लिखने के बाद भी ऑपरेटिव पार्ट ये कहता है कि भाई यूके एक बहुत बड़े वर्ग की आस्था है, इसलिए आप ये उनको दे दीजिए और उसके बदले आप दे दीजिए। अरे बदले में किसी ने कुछ मांगा ही नहीं था। तो दिक्कत यहाँ ये है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो वहाँ से ही शुरू हो रहा है कि जब फेथ के आधार पर हमारे टॉप कोर्ट ने, हमारे फेडरल कोर्ट ने इस तरीके के फैसले सुनाए, उसके बाद ही तो ये सारा मामला नीचे चल रहा है। आप क्या समझते हैं इससे, इससे देश में सौहार्द बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा। दिक्कत यह है कि जो परिस्थितियाँ हैं उन परिस्थितियों को हैंडल करने के बजाय प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के जो लॉज थे उसके अंदर में बिल्कुल साफ तौर पे कहा गया था कि आजादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस की रात से जिनके पास जिस जो स्थिति है धार्मिक स्थानों की वही स्थिति रखी जाएगी। अब आप ये कह रहे हैं कि भाई जो स्थिति उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी या सैंतालीस में थी वो स्थिति बराबर नहीं थी, तो आप मुझे ये बताइए सत्तर पिचहत्तर साल के बाद में आपको ये ज्ञान हुआ, ये संज्ञान आया उन्नीस सौ अड़सठ के बाद आज आपको दो हज़ार बाईस में या इक्कीस में ये संज्ञान हुआ कि भाई ये जो प्रोसेस है पूरा, ये पूरा इलीगल था, जो जो सेटलमेंट हुआ था इसके अंदर में वो पूरा मतलब कानूनी तर्ज पे नहीं हुआ या गैर कानूनी तरीके से हुआ। तो आप मुझे ये बताइए कि आप एक तरफ तो ये कहते हैं कि कोर्ट के फैसले को मानिए और आप ही उस सेटलमेंट को नहीं मान रहे हैं जो कानूनी तर्ज पे किया गया दोनों पक्षों में।
अच्छा ठीक, Danish Qureshi, दानिश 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 दानिश, आपने कहा सौहार्द बनाए, इससे सौहार्द नहीं बढ़ेगी अगर हिंदू पक्ष इस तरह से दावा करेगा, यही आपने कहा, ये सौहार्द के लिए ठीक नहीं होगा।
नहीं, कोई किसी का भी बिल्कुल बाबरी मस्जिद का फैसला उससे कौन सा सौहार्द बढ़ा?
ठीक है, अच्छा ठीक है, मैं एक सवाल पूछता हूं आपसे। अच्छा एक मिनट, मैं सवाल पूछता हूं, आपकी आस्था होगी मक्का मदीना में?
बिल्कुल हाँ।
बिल्कुल है, है। अगर कोई आपको कहे कि सौहार्द बनाए रखने के लिए उस पर दावा छोड़ दीजिए, छोड़ देंगे?
देखिए सुनिए मेरी बात, आप हिंदुस्तान में रहते हैं, मैं हिंदुस्तान में रहता हूं, मेरी आस्था मदीने में है, मक्का में है, ये मेरा मजहब कहता है, इसलिए ठीक है।
नहीं नहीं भाई, नहीं नहीं, अब बताइए आप। तो फिर अगर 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 कृष्ण भक्तों की, अगर कृष्ण भक्तों की, दानिश भाई बिल्कुल अब एक समझे, अब आप फर्क को समझे।
मैं इंडिया में सुन तो, अरे सुन तो लीजिए अमन जी, आप सुन लीजिए, देखिए बात कंप्लीट करने दीजिए, आप बीच में इंटर, आप इंटरप्ट करेंगे तो नहीं चलेगा, बात को कंप्लीट करने दीजिए मुझे।
अच्छा चलिए आप बोलिए।
सवाल ये है कि मेरी आस्था है, आपकी भी आस्था है, हमारे यहाँ जो कानून है वो कानून नाफिज है, वहाँ के जो कानून है वहाँ के कानून उनके लिए है। ये हमारे यहाँ जो का, हम जो बात कर रहे हैं हम कानूनी तर्ज पे ही तो बात कर रहे हैं, हम कोई जबरन बात कर रहे हैं क्या, हम कोई जबरदस्ती की बात कर रहे हैं?
Danish Qureshi, आपकी सारी बातें सही, सारी बातें सही आपकी, आपकी आस्था पहले बाबर में थी और अब औरंगजेब में है।
नहीं, जो कानून है उसी।
प्रॉब्लम ये है, औरंगजेब ने बनाया मंदिर, आपकी औरंगजेब में आस्था क्यों है?
अच्छा आपकी आस्था किसमें गोडसे में aman chopra आपकी आस्था आपकी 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 आस्था आपकी आपकी अरे मस्जिद अल्लाह का घर था।
औरंगजेब की बनाई, औरंगजेब की बनाई मस्जिद में आपकी आस्था क्यों है? कान्हा में होनी चाहिए।
मस्जिद अल्लाह का घर है सुनिए सुनिए aman chopra मस्जिद अल्लाह का घर है किसने बनाई उससे आप, आप, आप तकलीफ आपकी हो सकती है होगी आपकी आस्था गोडसे में।
आपकी बाबर, अरे क्यों भाई किस, वो कृष्ण जन्म स्थान अगर कहा जा रहा है, एक मिनट, अगर वो कृष्ण जन्म स्थान कहा जा रहा है,
सुनिए आपको आपकी आस्था गोडसे में है तो रखिए आपकी आस्था प्रज्ञा ठाकुर में है तो रखिए हमारी आस्था अल्लाह में है हमारी आस्था मस्जिद में है और ता कयामत सुबह कयामत तक वो रहेगी इंशाअल्लाह।
चलिए ठीक है, देवकी नंदन ठाकुर जी मैं आपके पास आ रहा हूं, बस मैं यही समझा रहा था दानिश भाई, वो एक जिस तरह, जी जी, वो एक, वो एक, वो जिस तरह से बाकी मस्जिद है वो एक दूसरी मस्जिद है, लेकिन वो हिंदुओं के लिए श्री कृष्ण जन्म स्थान है।
आवाज नहीं आ रही अमन जी आपकी आवाज करेक्ट डाउन हो रही है।
अगर सौहार्द के लिए आप कृष्ण, अब आप बीच में मत बोलिए, मैं आपके बीच में नहीं बोलता ना दानिश, अरे अब रुक जाइए, अब आप, अब आप रुक जाइए दानिश भाई, आपने अपनी बात रखी।
अच्छा बाबरी मस्जिद के अंदर में उन्नीस सौ सुनिए
मेरे कहने का मतलब है सौहार्द की कीमत हिंदू ही क्यों चुकाए, ये सौहार्द का संदेश एक नजीर तो आप लोगों को पेश करनी चाहिए कि चलिए छोड़िए यार अमन भाई, हो गया, बा, हम बा, बाबरी में हार गए, वहां पर लड़ लिए, काशी में, हम तीन ही तो जगहें हैं, काशी, अयोध्या, काशी, मथुरा, खत्म करिए विवाद, ले लीजिए भाई, बात खत्म। भाई मथुरा में ही तो पैदा हुए भगवान श्री कृष्ण, उस पर तो कोई डाउट नहीं है ना किसी को। 3.37 एकड़ जो अभी विष्णु जी ने बताया, वो जमीन तो है श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट की। देवकीनंदन ठाकुर जी, विवाद कहां है, क्यों है और क्या सुलझ पाएगा, और क्या कोर्ट से ही निकलेगा हल या कोई और तरीका भी है आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का? क्योंकि एक मौका था, बार बाद में कहा गया कि राम मंदिर वाला हो सकता था, माने नहीं ये लोग। बताइए देवकीनंदन ठाकुर जी, वैसे धमकियां भी बड़ी मिल रही हैं आजकल आपको, मैं देख रहा था, थोड़ा हल्का बोलेंगे मुझे लग रहा है आज आप।
नहीं, मैं क्यों हल्का बोलूंगा? सनातन की बात होगी, धर्म की बात होगी, अपने भारत की बात होगी, भारत की संप्रभुता की बात होगी। मैं कभी इन धमकी वमकियों से मैं डरने वाला नहीं हूं। ये जो धमकियां, अमन जी आप इतना अच्छा प्रोग्राम चला रहे हैं, आपको बहुत बहुत साधुवाद। और कितने प्यार से आप बात रख रहे हैं, सभी लोगों ने रखा, सबको मेरा प्यार भरा राधे राधे, जितने भी लोग यहाँ सुन रहे हैं। मुझे धमकी कोई कितनी भी दे ले, कहीं भी दे ले, जब तक मेरी जान में जान रहेगी तब तक मैं अपने सनातन का कार्य करूंगा, अपने सनातनियों का कार्य करूंगा। चार वेद छह पुराण, चार वेद छह शास्त्र अठारह पुराण हमें ये बताते हैं कि मथुरा में कृष्ण थे, अयोध्या में राम थे, काशी में महादेव थे। इन तीनों जगह पर हम सनातनियों की जो 110 करोड़ सनातनी पूरे वर्ल्ड वाइज कहीं भी रहते, जिसमें से 105, 107 तो यहीं रहते अपने देश में ही, तो इन सब सनातनियों की आस्था मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि में है। और मैं जहां तक मानता हूं, जो फॉरेनर्स भी हैं जो सबसे ज्यादा कृष्ण को फॉलो करते हैं, इवन उनको भी मालूम है कि मथुरा में भगवान श्री कृष्ण का प्राकट्य है। वहां कारागार है, वहां पर वसुदेव जी देवकी मैया को अरेस्ट किया गया था और कंस ने उनको वहां रखा था। भगवान श्री कृष्ण से पहले बच्चों को उस कारागृह की दीवारों पर ही समाप्त किया गया था। छह बच्चों, छह बच्चों को जन्म लेते मार दिया गया था। हम सबकी आस्था मथुरा में है, कृष्ण जन्मभूमि में है। मुझे नहीं लगता कि इनको सिर्फ प्रे करना है। और जो तेरह एकड़ प्लस जो पॉइंट जमीन है वो जमीन आज भी mathura krishnajanmabhoomi ट्रस्ट के अंडर ही है।
यस।
उसमें जहां भी हमारे मुसलमान भाई लोग रहते हैं, जिनका।